गुड इवनिंग दोस्तों, हमारे करंट अफेयर लेक्चर सीरीज में आप सबका स्वागत है और आज हम देखेंगे 27 मार्च 2018 के महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण समाचार कौन से हैं। आज हम डिस्कस करेंगे प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र की नियुक्ति किसकी, कौन इस पद पर नियुक्त हुआ है, क्या क्या कब इस पद का प्रावधान किया, उससे संबंधित बातें अपन करेंगे। इसके अलावा बीटी कॉटन और एच टी कॉटन का क्या इशू उसको देखेंगे। डाउन सिंड्रोम क्या होता है, डाउन सिंड्रोम डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, इससे रिलेटेड इशू देखेंगे। ए ट्राइब्स पोर्टल कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है ये देखेंगे। स्पीड टेस्ट इंडेक्स किससे संबंधित है, कौन इसको जारी करता है, वो सारे फैक्ट इसके अंदर कवर करेंगे। और एक मैप भी अपन देखेंगे, मैप बेस्ड क्वेश्चन जो क्या क्या एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उसके रिगार्डिंग हम कुछ पॉइंट। तो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले जो न्यूज़ है वो क्या है, प्रिंसिप-, प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र की नियुक्ति से संबंधित ये न्यूज़ है। प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र कौन होता है कि ये प्रधानमंत्री को सलाह देता है। प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र जो भी हमारे साइंटिफिक बॉडी है, वैज्ञानिक बॉडी है, रिसर्च से संबंधित जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है और गवर्नमेंट, उसके बीच लिंक का कार्य करता है। कौन? यानी कि योजक कड़ी का कार्य करता है वैज्ञानिक सलाहकार पे या प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार। तो पहली बात तो कौन सा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इस पोस्ट पर नियुक्ति किसकी गई की गई है? तो इस पोस्ट पर नियुक्ति की गई है वो की गई है के विजय राघवन की। किसकी नियुक्ति की गई है? के विजय राघवन जी की। किसकी नियुक्ति की गई है? के विजय राघवन जी की इस पर नियुक्ति की गई है। ये पोस्ट कब बनी थी? 1999 में प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर की पोस्ट क्रिएट हुई थी 1999 में। इसके अलावा प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर के अलावा और कोई भी पोस्ट होती है कि? हाँ बिल्कुल होती है। कौन सी पोस्ट होती है? तो एक होती है, दो, एक पोस्ट होती है S A C P M. कौन सी? S A C P M, S A C P M post होती है, prime minister advisory council to prime minister, और एक होती है एडवाइजरी काउंसिल टू कैबिनेट। लेकिन इस गवर्नमेंट ने advisory council to prime minister और एडवाइजरी काउंसिल टू गवर्नमेंट का अभी तक कोई निर्माण या उसका रिकंस्ट्रक्शन नहीं किया, दोबारा से नहीं बनाया। तो अपने को ध्यान रखने में तीन ऐसी बॉडी होती है, कौन कौन सी? एक तो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर होता है जिस पर नियुक्ति की है के विजय राघवन जी की। इसके अलावा एक होता है science advisory council to cabinet और एक science advisory council to prime minister. तो अपने को के राघवन और इस पद की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ निन्यानवे में। ये दो पॉइंट अपने को इसके रिगार्डिंग ध्यान में रखने हैं। तो बीटी कॉटन से रिगार्डिंग क्या इशू है कि बीटी कॉटन का मतलब क्या है? बेसिलस थ्यूरिजेंस। बेसिलस थ्यूरिजेंस कौन सा जेंस? थ्यूरिजेंस एक बैक्टीरिया जो कि किसके अंदर रोग पैदा करता है? बेसिलस थ्यूरिजेंस कपास के अंदर गोल वर्म या बोल वर्म डिजीज पैदा करता है। अब क्या क्या साइंटिस्टों ने कि इससे संबंधित जीन को हटा दिया और नई जीन डाल दी जिससे कपास के अंदर ये रोग होता नहीं है। कौन सा रोग नहीं होता? बेसिलस थ्यूरिजेंस। कौन कौन सी तीन जीन इस ऐसी कपास के अंदर डाली? एक तो C R Y cry gene, cry से याद रख सकते हो, क्राई इस क्राई जीन। इसके अलावा N P T, N P T second, कौन सी जीन? N P T second. इसके अलावा आद जीन। कौन सी जीन? आद जीन। कौन सी? आद जीन। कौन सी? A double D, A D, A D और N P T second, N P T second, दो याद रखने, N P T second and A A D. N P T second और ए ए डी ये एक सेलेक्टेबल मार्कर की तरह काम करती है और ये उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचाती, जो बैक्टीरिया है उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचाती। कौन? एन पी टी सेकंड और ए ए डी। सेलेक्टेबल मार्कर का मतलब है कि भाई अगर मान लो अपन ने कपास के बीज के अंदर कोई जीन डाला है तो कपास के ऐसे बीज में से अपने को पहचानना भी तो पड़ता है कि भाई जिसके अंदर ये जीन नहीं डाली गई है, तो इसलिए सेलेक्टेबल मार्कर का काम करते हैं। कौन? एन पी टी सेकंड और ए ए डी। तो पूछ ले कि भाई बीटी कॉटन के अंदर सेलेक्टेबल मार्कर का काम कौन करता है कि भाई कौन सी बीटी कॉटन और कौन सी नॉर्मल कॉटन है, तो उसके अंदर दो जीन है, कौन सी? एन पी टी सेकंड और ए ए डी जीन। 2005 में बीटी कॉटन को इंडिया के अंदर मंजूरी दे दी। किसी भी फसल को मंजूरी देने के लिए एक कमेटी होती है और उसका नाम क्या होता है? Genetic engineering approval committee. Genetic engineering approval committee होती है जो इसको मंजूरी देती है। 2005 में 13 कम ऐसी फसल के लिए आवेदन आए थे, उसमें से केवल कितने एक वैरायटी को मंजूरी दी गई। अब क्या है कि रिसेंटली एक एच टी कॉटन का कॉन्सेप्ट और चल रहा है, पहले भी हमने डिस्कस किया था। एच टी कॉटन क्या है? एच टी कॉटन संबंधित है herbicide tolerant cotton. Herbicide, H मतलब हर्बीसाइड, कौन सा side? Herbicide, herbi, herbicide. Herbicide tolerant cotton का मतलब क्या है कि मान लो कपास में क्या प्रॉब्लम होती है, जब कपास बड़ी हो जाती है तो मान तो कपास के जो फ्लावर है, अब उसके ऊपर कोई भी हर्बिसाइड स्प्रिंकल करोगे तो उसको नुकसान होगा, पहली बात। दूसरी क्या होता है कि अगर कोई हर्बिसाइड या खरपतवार नाशी इस कपास के खेत में डालते हैं तो उसके साथ साथ क्या होता है, कपास भी जल जाती है, तो किसान भाई को एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ती है। और जिसको नड़ाव या निराव बोलते हैं, निराव या नड़ाव, उसकी सफाई के लिए मैनुअल वर्क करना पड़ता है। तो इसके लिए साइंटिस्टों ने क्या एक एच टी कॉटन डेवलप की कि मान लो कोई भी हर्बिसाइड कपास के खेत में डालोगे तो उससे उस कपास के पौधे को कोई नुकसान नहीं होगा, हर्बिसाइड टॉलरेंट हो जाएगा वो, बाकी जो खरपतवार है वो जल जाएगी। एच टी कॉटन इंडिया के अंदर एच टी कॉटन को अभी मान्यता नहीं है। इस एच टी कॉटन को बी जी थ्री कॉटन भी कहते हैं। कौन सी cotton? B G three cotton, B G three cotton किसको? एच टी कॉटन को। इसके अलावा बी जी थ्री कॉटन ध्यान में रखो, और इसके अंदर कौन सी जीन डाली है तो आर आर एफ। कौन सी जीन डाली है? R R F, round rapid, rapid round flex gene, rapid round flex gene किसमें? एच टी कॉटन में। तो ये अपने को ध्यान में रखना है कि बी टी मतलब बैसिलस थुरिजेंस, एच टी मतलब हर्बिसाइड टॉलरेंट कॉटन। और बी सी, बी टी में कौन से तीन जीन होते हैं? कौन कौन से तीन जीन होते हैं? बी टी के अंदर जो तीन जीन है वो कौन कौन से हैं? क्राई जीन है, एन पी टी जीन है और ए ए डी जीन है।
अगली जो न्यूज़ है वो किससे संबंधित है? डाउन सिंड्रोम से संबंधित है। पहली बात तो ये डाउन सिंड्रोम होता क्या है? पहली बात तो ये डाउन सिंड्रोम होता क्या है? तो डाउन सिंड्रोम एक जेनेटिकली होने वाली बीमारी है और एक क्रोमोसोम से होती है। क्रोमोसोम में भी कौन से हमारे बॉडी के अंदर कितने क्रोमोसोम होते हैं? तेईस जोड़ी क्रोमोसोम होते हैं। तेईस जोड़ी में से जो 21 नंबर का क्रोमोसोम है उसके अंदर उसकी डुप्लीकेशन हो जाता है, डबल बन जाते हैं वो 21 नंबर का क्रोमोसोम। तो 21 नंबर के क्रोमोसोम के डुप्लीकेशन के कारण या प्रतिलिपि के कारण होता है क्या? डाउन सिंड्रोम। ये अपने को ध्यान में रखना है। कौन से नंबर क्रोमोसोम से? 21 नंबर के क्रोमोसोम से क्या होता है? डाउन सिंड्रोम होता है। पहली बात तो ये ध्यान रखना। दूसरी बात क्या कि इस डाउन सिंड्रोम से क्या होता है कि बच्चे का मेंटल डेवलपमेंट नहीं हो पाता। इसके अलावा और क्या क्या प्रॉब्लम्स उसके अंदर होती हैं कि उसकी हाइट नहीं बढ़ पाती, पोट बेली हो जाता है, तो वो सारी सारी चीज़ें तो अपने को माइंड में रखनी। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि इक्कीसवें गुणसूत्र पर डुप्लीकेशन से, और इसको बोलते हैं साइंटिफिक टर्मिनोलॉजी इसके लिए यूज करते हैं ट्राइसोमी। ट्राइसोमी तो ट्राइसोमी कौन से गुणसूत्र पर होती है डाउन सिंड्रोम में? 21 नंबर के गुणसूत्र पर हो जाती है क्या? ट्राइसोमी। ट्राइसोमी ये अपने को ध्यान में रखना। किसमें? डाउन सिंड्रोम। क्यों चर्चा करें कि नेशनल कॉन्फ्रेंस हुई है अभी डाउन सिंड्रोम पे, कहाँ पर आयो, किसने आयोजित कराई है? पहली बात तो ये हमारे सामाजिक न्याय और कल्याण मंत्रालय ने, थावरचंद गहलोत जी का जो मंत्रालय है सामाजिक कल्याण व न्याय मंत्रालय ने इसको आयोजित कराया। इसके अलावा जो संयुक्त राष्ट्र संघ ने 21 मार्च को क्या घोषित किया हुआ है? डाउन सिंड्रोम डे घोषित किया है। ठीक है, 21 मार्च को डाउन सिंड्रोम डे घोषित किया है। इसके अलावा किसने इसको आयोजित कराया था? समाज कल्याण मंत्रालय के साथ साथ नेशनल ट्रस्ट ने इसको आयोजित कराया था, इस कॉन्फ्रेंस को, डाउन सिंड्रोम कॉन्फ्रेंस। तो नेशनल ट्रस्ट क्या एक सैचुरेटरी बॉडी है और किसके अंडर में काम करती है? ये काम करती है department of empowerment person and disability, ministry of social justice and कौन कौन से डिसेबिलिटी जैसे ऑटिज्म है, सेरेब्रल पाल्सी है, मेंटल रिटार्डेशन, इनसे संबंधित। तो ये अपने को डाउन सिंड्रोम के बारे में भाई एक इक्कीसवें गुणसूत्र प्रतिलिपिकरण या ट्राइसोमी के कारण हो जाता है और उससे मेंटल रिटार्डेशन हो जाता है। इक्कीस मार्च, इक्कीस गुणसूत्र, इक्कीस नंबर का गुणसूत्र और इक्कीस मार्च, ये दोनों फैक्ट अपने को ध्यान में रखने। अगली जो न्यूज है वो किससे संबंधित है? अगली जो न्यूज है वो ई ट्राइब से संबंधित है। ई ट्राइब तो नाम से पता चला ट्राइबल कम्युनिटी से संबंधित होगी। दूसरी बात, कौन सी मिनिस्ट्री ने इसको लॉन्च किया? तो ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री ने इसको लॉन्च किया, जनजाति मंत्रालय ने इसको लॉन्च किया। जनजाति मंत्रालय में एक डिपार्टमेंट काम करता है ट्राईफेड, काफ़ी बार पूछा जाता है TRIFED, F E D. TRIFED की फुल फॉर्म क्या है? Tribal cooperative marketing development federation of India. Federation, fed का मतलब फेडरेशन, आई का मतलब ऑफ इंडिया, टी का मतलब tribal cooperative, cooperative marketing, marketing development, tribal cooperative marketing development federation of India, TRIFED.
Tribal cooperative marketing development federation of India. ये क्या करती है कि जो जनजाति भाई बहन अपने जितने भी व्यापार हस्तकला से जो भी सामान बनाते हैं उसकी मार्केटिंग करती है, उसको बेचने का काम करती है। कौन? Tribal market, tribal cooperative marketing development federation of India, tribal cooperative marketing development federation of India, TRIFED. किसके अंडर में काम करते हैं? तो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के अंडर में ये काम करती है। इसके अलावा इसमें क्या होता है कि ट्राइब इंडिया के नाम से जो अमेजन, स्नैपडील, पेटीएम, ये गवर्नमेंट का मार्केट, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस है, वहाँ पर भी ट्राइब इंडिया के नाम से बैनर लॉन्च किया किसने? ट्राईफेड ने लॉन्च किया है। तो इससे क्या फ़ायदा होगा? ट्राई ट्राईफेड से, से क्या फ़ायदा होगा कि भाई जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं उनके जो, जो भी वो माल बनाते हैं उसको ज़्यादा अच्छे से बेचा जा सकेगा। इसके अलावा ये आदि महोत्सव भी आयोजित कराती है। कौन, कौन आयोजित कराता है? ये ट्राईफेड ही आयोजित कराता है Adi Mahotsav, national tribal craft expo. तो आदि महोत्सव पूछ लेते क्या है? नेशनल ट्राइबल क्राफ्ट एक्सपो, हस्तकला से संबंधित जो जनजातियों का राष्ट्रीय सम्मेलन उसको आदि महोत्सव बोलते हैं। और ये एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है इसके अंदर में मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के अंदर में कौन? TRIFED, tribal cooperative marketing development federation of India. तो अपने को ध्यान में रखना है कि ई ट्राइब लॉन्च कर रही है कौन? ट्राइबल मिनिस्ट्री, और एक डिजिटल विजन है, एक डॉक्यूमेंट है। तो इसके बारे में सारे के सारे फैक्ट अपने को ध्यान में रखना। इसके अलावा जो अगली न्यूज़ है वो क्या किससे संबंधित है? इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन। पहली बात तो ये इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन क्या है कि भाई रेलवे को यदि पैसे की जरूरत पड़ जाए और बजट में जो पैसा वो खत्म हो गया, मान लो बजट से में जो पैसा मिला उसके अलावा और पैसों की जरूरत, एक्स्ट्रा बजटरी फंड की जरूरत, तो उसका काम कौन करता है? एक्स्ट्रा बजटरी फंड जुड़ा जुटाने का काम कौन करता है? Indian railway finance corporation I R F C. I R F C ये काम करती हैं, ठीक है। ये नॉन एन बी एफ सी के रूप में दर्ज है। इसके अलावा infrastructure finance company N B F C I F C के रूप में भी दर्ज है। कहाँ पर? आर बी आई में। कौन? इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन। इसकी चर्चा क्यों कर रही है? इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छियासी में इसकी स्थापना हुई थी। किसकी? इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन की स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुई थी और आर बी आई में ये एन बी एफ सी के रूप में लिस्टेड है। इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने अभी मंजूरी दे दी है कि इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो बॉन्ड जारी करेगी उसको मंजूरी दे दी कि भाई यहाँ वो गवर्नमेंट के बॉन्ड है। बॉन्ड क्या होता है कि मान लो ये एक पेपर होता है उस पर लिख कर दे दिया दस हज़ार रुपये। अब दस हज़ार रुपये दे करके मैं इन बॉन्ड को खरीद लूँ और फिर वापस एक टाइम होता है, इनका मैच्योरिटी पीरियड होता है पाँच साल या दस साल, और पाँच साल बाद मैं उनको वापस दूँ और वो फिर वो बॉन्ड से जो ब्याज व्याज है वो मुझे मिल जाए। तो इस बॉन्ड को मंजूरी दे दी और ये बॉन्ड बेचेगा कौन? L I C in bond को बेचेगा। तो ये अपने को ध्यान में रखना है कि railway, Indian railway finance corporation क्या है, ये क्या काम करती है, एक्स्ट्रा बजटरी रिसोर्सेज जुटाती है। अगली जो न्यूज़ है वो किससे संबंधित है? Travel and tourism competitiveness report जो है, travel and tourism competitive report जो डब्ल्यू ई एफ पब्लिश करता है, उसके अंदर इंडिया की रैंकिंग कौन कौन सी है? पैंसठ से चालीस नंबर पर आ गई इस साल। Travel and tourism competitiveness report तो पूछ ले एक बार कौन जारी करता है? डब्ल्यू ई एफ जारी करता है, ठीक है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसको जारी करता है, W E F world economic forum.
Travel and tourism competitiveness record report जारी कौन करता है? डब्ल्यू एफ ने कि इंटरनेशनल टूरिज्म में ऐसे ऑप्शन उसमें हो सकता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का जो पर्यटन मंत्र है, पर्यटन विभाग, पर्यटन संगठन, ऐसा नहीं। तो इसके अंदर इंडिया की रैंकिंग इंप्रूव हुई है, पहले पैंसठ थी, अब कितनी होगी? सिक्सटी हो गई। इसके अलावा एक फैक्ट और speedy speed test speed test index पहली बात तो जारी कौन सा संगठन करता है? तो ऊकला, कौन सा कला? ऊकला संगठन जारी करता है। और इसमें इंडिया की रैंकिंग कितनी है? 130 देशों में पैंसठ नंबर है। किसमें? ब्रांड बैंड स्पीड में। ब्रांड बैंड स्पीड में इंडिया की रैंकिंग कितनी है? 130 देशों में पैंसठ। और मोबाइल की मोबाइल नेटवर्क की स्पीड कितनी है? 109 नंबर पर है। 130 देशों में 109 नंबर पर मोबाइल नेटवर्क की स्पीड में। और 130 देशों में ब्रॉडबैंड की स्पीड में कौन सड़सठवें नंबर कौन जारी करता है? ऊकला जारी करता है। तो ये अपने को ध्यान में रखने हैं। मोबाइल के वर्ल्ड में स्पीड लगभग कितनी है? मोबाइल ब्रॉडबैंड की वर्ल्ड में स्पीड है लगभग 22 और इंडिया के अंदर स्पीड है नौ एम बी पी एस। इसी तरह से ब्रॉडबैंड की स्पीड देखें, ब्रॉडबैंड की स्पीड देखें तो बयालीस और इंडिया के अंदर लगभग कितनी है? बीस। तो ये अपने कुछ फैक्ट्स इसके रिगार्डिंग ध्यान में रखने और travel and tourism competitiveness report. आज का मैप ऑफ डे की बात करें तो सेंट्रल एशिया के कुछ देशों की बात अपन करेंगे जिससे कुछ फैक्ट्स इसके अंदर हो सकते हैं। जैसे कि आपको एक कंट्री दिख रहा होगा यहाँ पर, कौन सा कंट्री, अगर ये कंट्री को अपन देखें तो यहाँ पर देख आपको दिख रहा है उज्बेकिस्तान। कौन सा? उज्बेकिस्तान। यहाँ ये उज्बेकिस्तान है। तो उज्बेकिस्तान से संबंधित क्या फैक्ट है? उज्बेकिस्तान से संबंधित फैक्ट ये है कि उज्बेकिस्तान को बोलते हैं double land lock country. Double land lock country. एक तो होता है land lock country. Land lock country का मतलब तो कोई भी ऐसा देश, मान लो ये एक देश है और उसके चारों तरफ फिर कोई भी जल भूभाग नहीं, केवल भूमि भूमि। जैसे कि मान लो ये भूटान को देखो, भूटान के इधर देखो ये चाइना है, फिर इधर देखो नेपाल, ये इधर फिर इंडिया आ गया, तो चारों तरफ से भूभाग से घिरा हुआ है। तो भूटान क्या हो गया, एक लैंड लॉक हो गया। इसी तरह से नेपाल भी क्या है, लैंड लॉक कंट्री है। तो इसी तरह से लैंड लॉक कंट्री को उसको, लेकिन डबल लैंड लॉक कंट्री किसको बोलते हैं? डबल लैंड लॉक कंट्री उसको बोलते हैं कि ऐसा देश जो ऐसे देशों से घिरा हुआ है जो ऑलरेडी लैंड लॉक है, यानी कि कोई भी ऐसा देश जो इसकी सीमा ऐसे देश से मिलती है जो खुद में एक लैंड लॉक कंट्री है। जैसे कि मान लो उज्बेकिस्तान को देखें तो उज्बेकिस्तान की सीमा किससे मिल रही है? किर्गिस्तान से मिल रही है। किससे? किर्गिस्तान से। और किर्गिस्तान देखो ऑलरेडी क्या है, एक लैंड लॉक कंट्री है। इसी तरह से तजाकिस्तान देखो, तजाकिस्तान भी क्या है, एक लैंड लॉक कंट्री है, है कि नहीं है? तो इसमें अपने को ध्यान में रखना है कि भाई तजाकिस्तान से घिरा हुआ कौन? उज्बेकिस्तान। और उज्बेकिस्तान को क्या बोलते हैं? डबल लैंड लॉक कंट्री। क्या बोलते हैं? डबल लैंड लॉक कंट्री। कौन है डबल लैंड लॉक कंट्री? यदि हमसे पूछ ले तो अपने को क्या बताना है, डबल लैंड लॉक कंट्री में किसका नाम है? डबल लैंड लॉक कंट्री में उज्बेकिस्तान का नाम है, क्योंकि ये अदर चारों तरफ से किससे घिरा हुआ है? जो अदर लैंड लॉक कंट्री है उनसे घिरा हुआ है। कौन? उज्बेकिस्तान। तो अपने को पूछ इसके अलावा अपने को दो तीन फैक्ट और देख लेने चाहिए। क्या क्या फैक्ट? जैसे मालदीव स्थित है, इसके अलावा नॉर्थ कोरिया काफ़ी चर्चा में रहती है, तो इसकी सीमा किस किस से लगती है? तो नॉर्थ कोरिया की सीमा एक चाइना है, एक ही रशिया है। तो नॉर्थ कोरिया की सीमा किस किस से लग रही है? चाइना और रशिया से लग रही है। इसके अलावा पूछ ले कि भाई ये ये यहाँ पर कौन सा कंट्री दिख रहा है आपको? मलेशिया। तो मलेशिया की सीमा देखो किस किस से लग रही है। मलेशिया यहाँ भी है, यहाँ भी मलेशिया है और यहाँ भी मलेशिया है। तो मलेशिया की सीमा ब्रुनई से भी लग रही है, मलेशिया की सीमा सिंगापुर से भी लग रही है, मलेशिया की सीमा इंडोनेशिया से भी लग रही है। ये जो कलर दूसरा दिख रहा है ये किसका? इंडोनेशिया। तो मलेशिया पूछ ले भाई ब्रुनई की सीमा किससे लगती है? तो ब्रुनई और सिंगापुर की सीमा केवल और केवल किससे लगती है? मलेशिया से लगती है। किससे? मलेशिया। लेकिन मलेशिया की सीमा किससे लगती है? इंडोनेशिया से भी लगती है, ब्रुनई से भी लगती है। थोड़ा ध्यान से यहाँ देख सकते हो, इंडोनेशिया से भी लगती है, ब्रुनई से भी लगती है और सिंगापुर से भी लगती है। इसके अलावा लाओस देखो, यहाँ पर लाओस ये कंट्री है, आपको दिखाई दे रहा होगा, सॉरी लाओस, ये लाओस है। लाओस क्या है अभी? लाओस एक साउथ ईस्ट का लैंडलॉक कंट्री है। लाओस देखो, लाओस यहाँ पर है और लाओस भी क्या है? लैंडलॉक। इधर ये थाईलैंड से घिरा हुआ है, इसके अलावा ये ऊपर भी चाइना से घिरा हुआ है, म्यांमार से घिरा हुआ है, वियतनाम से घिरा हुआ है। तो लाओस भी क्या है? एक लैंडलॉक कंट्री है। इसके अलावा अपन ने बताया कि डबल लैंडलॉक कंट्री कौन है? उज्बेकिस्तान। इसी तरह से एक और विश्व के अंदर डबल लैंडलॉक कंट्री और कौन सा है जो कि चारों तरफ से ऐसे देशों से घिरा हुआ है जो केवल खुद लैंडलॉक है? तो दूसरा ऐसा देश है लिचेतिस्तान, लीचे लीचे तैनिस्तान, लिचेतैनिस्तान, और ये कहाँ पर है? यूरोप के अंदर। तो ये दो कंट्री ऐसी हैं जो double land lock country, Uzbekistan और लिचेनिस्तान। तो अपने को ध्यान में रखना है कि उज्बेकिस्तान और लिचेनिस्तान। और लाओस क्या है? दक्षिण एशिया का लैंडलॉक कंट्री है। ओनली केवल और केवल एकमात्र दक्षिण पूर्वी एशिया में जो लैंडलॉक कंट्री है वो कौन है? लाओस। तो that is our today's news edition. Hope so आप सबको पसंद आएगा। कोई भी सजेशन हो, जैसे कि आप सबने रिक्वेस्ट की कि थोड़ा फास्ट, सुपर फास्ट, गतिमान एक्सप्रेस, दुरंतो एक्सप्रेस से मेरी गाड़ी चलती है, तो उसको थोड़ा कंट्रोल करने की कोशिश हमने की है लिटिल बिट, तो होप सो आप इसे एडजस्ट कर पाएंगे। फिर भी अगर आपका कोई भी एनी सजेशन हो तो most welcome. Thank you, thank you so much.